दोस्ती एक ऐसा शब्द है जिसे सुनते ही हर किसी के चेहरे पे स्माइल सी आ जाती है। दोस्त की क्या अहमियत होती है किसी के लाइफ में, ये किसी को हम बयां भी नहीं कर सकते हैं। और अक्सर ऐसा होता है कि जो बातें हम अपने घर, अपने परिवार वालों को नहीं बता पाते हैं, वो बातें हम अपने दोस्तों से चुटकी में बता देते हैं। तो चलिए आज हम आपको कुछ ऐसे दोस्तों की कहानी बताने वाले हैं जो कि राजनीतिक नेताओं से जुड़े हुए हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगस्त महीने का पहला रविवार फ्रेंडशिप डे के लिए जाना जाता है। बात अगर सच्ची दोस्ती की हो तो सियासी दुनिया में दोस्ती की कई ऐसी कहानियां हैं जो अपने ज़माने में काफ़ी मशहूर रही है। फिर चाहे हम बात नीतीश कुमार और lalu yadav की करें या फिर sushil modi और nitish kumar की, ये दोनों ऐसे उदाहरण हैं जिनकी दोस्ती की कभी लोग मिसालें दिया करते थे। हालांकि बिहार की सियासत ने इन दोनों की दोस्ती को अलग कर दिया, या यूं कहे कि ये लोग सिर्फ अब अपनी ज़रूरतों के लिए साथ दिखते हैं। सियासत में कहा जाता है कि यहाँ ना तो कोई दुश्मन होता है और ना ही कोई दोस्त। एक समय था जब नीतीश और lalu की जोड़ी के आगे बिहार की सियासत में कोई टिक नहीं पाता था। दोनों नेताओं ने बिहार में इस कदर अपनी पकड़ बना ली थी कि कोई अन्य पार्टी के नेता बिहार में अपनी जमीन भी नहीं बना पा रहे थे। हालांकि एक समय ऐसा भी आया जब दोनों के दूसरे कट्टर विरोधी हो गए। नीतीश कुमार आरजेडी के साथ गठबंधन तोड़ बीजेपी के साथ चले गए और साल 2005 में बिहार के सीएम बन गए। कहा जाता है कि मुसीबत में सच्चा दोस्त जरूर काम आता है। ऐसे में जब नीतीश कुमार को जरूरत पड़ी तो उन्होंने lalu से एक बार फिर हाथ मिला लिया। 2014 में नीतीश और lalu की गलबहिया करती तस्वीरें मीडिया में छा गई। साल 2015 बिहार विधानसभा के चुनाव में इस दोस्ती ने मोदी लहर को रोकते हुए अपना किला बचा लिया। इसके बाद lalu के दोस्त नीतीश कुमार एक बार फिर मुख्यमंत्री बन गए। गोपालगंज के lalu और नालंदा के नीतीश कुमार की दोस्ती की कहानी शुरू होती है पटना से। lalu yadav पटना यूनिवर्सिटी के बीएन कॉलेज में पढ़ाई कर रहे थे। उस वक्त भी lalu की पहचान पीयू में एक दबंग और धाकड़ नेता के तौर पर होती थी। उन्होंने पटना यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स यूनियन के महासचिव के रूप में छात्र राजनीति में प्रवेश किया और बाद में इसके अध्यक्ष बन गए। उसी दौरान नीतीश कुमार बिहार इंजीनियरिंग कॉलेज में पढ़ाई कर रहे थे। नीतीश भी कॉलेज में छात्र यूनियन के अध्यक्ष बन गए थे। साल 1974 के दौरान जयप्रकाश नारायण के संपूर्ण क्रांति आंदोलन में नीतीश और lalu एक दूसरे के करीब आए। कैंपस में महंगाई को लेकर मूवमेंट ने जोर पकड़ा। दोनों नेताओं का मकसद एक ही था, सत्ता के खिलाफ आंदोलन। ऐसे में दोनों में दोस्ती और गहरी होती गई। साल उन्नीस में lalu लोकसभा चुनाव में छपरा से जनता पार्टी के उम्मीदवार के रूप में खड़े हुए और चुनाव जीते। इस कैंपेन में नीतीश समेत कई दोस्त lalu के साथ थे। वरिष्ठ पत्रकार प्रवीण बागी कहते हैं कि अगर lalu को नीतीश कुमार जैसा दोस्त नहीं मिलता तो मुख्यमंत्री पद उनसे बहुत दूर होता, लेकिन मुख्यमंत्री बनते ही lalu ने नीतीश को दरकिनार कर दिया। उनके मन में एकाधिकार की भावना आ गई थी। सत्ता का नशा lalu के सिर चढ़ने लगा। वह किसी से सलाह मशविरा नहीं करते थे। ऐसे में नीतीश कुमार उपेक्षित महसूस करने लगे थे। इसके अलावा नौकरियों में कथित तौर पर एक ही जाति को प्राथमिकता देने और ट्रांसफर पोस्टिंग में भ्रष्टाचार की वजह से नीतीश और lalu के बीच दरार आने लगी। नीतीश कुमार भी अपनी कोयरी कुर्मी वोट बैंक के साथ धीरे-धीरे जाति के नेता बन गए थे। उन्नीस सौ नवासी का बाढ़ लोकसभा चुनाव जीतकर नीतीश ने भी धमाका कर दिया था और फिर वह केंद्र में मंत्री भी बन गए। lalu के रवैये को देखते हुए उन्होंने अपने आत्मसम्मान की रक्षा के लिए विरोध का बिगुल फूंका और फिर उन्नीस सौ चौहत्तर की कुर्मी चेतना रैली से बिहार की राजनीति में नीतीश कुमार ने नए अध्याय की शुरुआत की। उन्नीस सौ चौहत्तर में नीतीश ने जॉर्ज फर्नांडिस के साथ मिलकर समता पार्टी का गठन किया और lalu से अलग राह चुन ली, लेकिन उनका यह दाव कामयाब नहीं हुआ। राजनीति के सीनियर lalu ने नीतीश को जबरदस्त पटखनी दी। विधानसभा चुनाव में नीतीश को केवल सात सीटें मिली, जबकि lalu दूसरी बार विधानसभा चुनाव जीतकर मुख्यमंत्री बने। बात 2013 की है, जब बीजेपी ने गुजरात के तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी को 2014 के लोकसभा चुनाव के लिए अपनी पीएम उम्मीदवार बनाया। नीतीश कुमार को ये बात खटक गई। बीजेपी के ऐलान के बाद उन्होंने एनडीए से नाता तोड़ लिया और 19 साल बाद फिर lalu के साथ आ गए। दोनों ने कांग्रेस के साथ मिलकर महागठबंधन बनाया, लेकिन उन्हें इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ी। 2014 के लोकसभा चुनाव में नीतीश की पार्टी को केवल दो सीटें मिली, जबकि lalu के खाते में चार सीटें आई। हालांकि 2015 के विधानसभा चुनाव में बीजेपी को शिकस्त देने में lalu नीतीश की जोड़ी ही काम आई। वहीं कन्हैया भेलारी ने कहा कि एक बार यह भी चर्चा चली थी कि नीतीश कुमार ने प्रपोजल दिया है कि अगर सुशील कुमार मोदी को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा तो वह केंद्र में किसी भी पद पर आ जाएंगे। इन दोनों की जोड़ी को भाजपा नेतृत्व ने तोड़ा, क्योंकि उन्हें लग रहा था कि इन दोनों की वजह से बिहार में भाजपा मजबूत नहीं हो रही है। sushil modi ने कभी भी नरेंद्र मोदी को बिहार में प्रचार में नहीं आने दिया, चाहे वह 2005 का चुनाव हो या फिर 2010 का। सुशील कुमार मोदी ही वह पहले शख्स थे जिन्होंने कहा था कि nitish kumar prime minister material है। यह पॉलिटिकल मजबूरी है कि दोनों को एक दूसरे के खिलाफ बोलते हैं, लेकिन दोनों के संबंध आज भी बहुत गहरे हैं। राजनीति के पिच पर इन दोनों दोस्तों ने मिलकर जितनी लंबी पारी खेली, वैसा किसी और दो अलग-अलग दल के नेता नहीं कर पाए। जैसा कि आप सबने सुना कि इन दोनों की दोस्ती की लोग मिसाल दिया करते थे। फिलहाल इनकी दोस्ती को लेकर आपका क्या कुछ कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें। इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे ek news24। धन्यवाद।